आज से नामांकन प्रारंभ होगा, प्रारंभ है। नामांकन का समय 11 एम से 3 पीएम है।
नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं live cities को। मेरा नाम अभिषेक है। बिहार विधानसभा की एक सीट यानी कि कुढ़नी सीट पर विधानसभा का उपचुनाव होना है। ऐसे में आज से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। आप देख सकते हैं इस वक्त हम डीसीएलआर पश्चिमी कार्यालय में हैं, जहां पर निर्वाचन पदाधिकारी बनाया गया है और सुरक्षा का पुख्ता इंतजाम है। आप तस्वीरों में देखिए, सुरक्षा को लेकर भी पुख्ता इंतजाम किया गया है। सुरक्षा को लेकर पुलिस पदाधिकारियों की ड्यूटी लगाई गई है और प्रतीक्षालय बनाया गया है। वहीं आपको बता दें कि कुढ़नी विधानसभा में उपचुनाव होना है। ऐसे में हेल्प डेस्क भी लगाया गया है, हेल्प डेस्क काउंटर लगाया गया है। किसी को कुछ समस्या ना हो इसको लेकर हेल्प डेस्क काउंटर लगाया गया है। आपको बता दें कि आज से 17 नवंबर तक आप नामांकन कर सकते हैं। उसके बाद स्क्रूटनी होगी, फिर नाम वापस लेने की तिथि है इक्कीस तारीख तक, जिसको लेकर सुरक्षा का पुख्ता इंतजाम किया गया है। वहीं निर्वाचक पदाधिकारी का क्या कुछ कहना है वो भी हम आपको सुनाएंगे। देख सकते हैं नामांकन कक्ष है ये और यहीं पर नामांकन होगा और जो पदाधिकारी हैं वो बैठे हुए हैं और क्या कुछ कह रहे हैं निर्वाचन पदाधिकारी, आप वो भी सुनिए।
जब नोटिस की बाहर नोटिस बोर्ड पे लगा दिया गया है और जहां कहीं उसको लगवाना है लगा दिया गया है। आज से नामांकन प्रारंभ होगा, प्रारंभ है, सत्रह तक चलेगा। बीच में हॉलीडेज जो हैं उस दिन नहीं लिए जाएंगे, हाँ दो दिन नहीं लिए जाएंगे। नामांकन का समय 11 एम से 3 पीएम है।
ग्यारह बजे से लेकर तीन बजे तक।
हाँ, स्क्रूटनी अठारह को, अठारह नवंबर को ग्यारह बजे से स्क्रूटनी शुरू होगा।
स्क्रूटनी का
नाम वापस ले सकेंगे लोग 21 नवंबर तीन बजे तक। जो भी अभ्यर्थी नाम वापस लेना चाहेंगे वो नाम ले सकेंगे।
हेल्प डेस्क वगैरह भी बनाए गए,
हाँ, बाहर में हेल्प डेस्क है, हमारा हेल्प डेस्क कार्यरत है।
सुरक्षा का भी इंतजाम,
सुरक्षा का इंतजाम है, फोर्स मजिस्ट्रेट सब जहाँ यथास्थान है, बैरिकेडिंग की गई है।
कितने लोग आ सकते हैं नामांकन में अंदर में?
अंदर में अभ्यर्थी सहित अधिकतम पाँच लोग आ सकते हैं।
पाँच लोग। भीड़ भाड़ नहीं होने दिया जाएगी,
एकदम नहीं होगा। फोर्स मजिस्ट्रेट सबके सब यहाँ हैं और इसकी, इसके लिए चुनाव आयोग के द्वारा जो प्रक्रिया निर्धारित है, जो प्रावधान बने हुए हैं, उसका पूरी तरह पालन किया जाएगा।
पालन किया जाए तो आ, पालन किया जाएगा।
हाँ।
चुनाव आयोग के द्वारा जो गाइडलाइंस है उसका पालन किया जाएगा। आपने सुना कि क्या कुछ कहा है निर्वाचन पदाधिकारी ने, तो हेल्प डेस्क भी बनाया गया और सुरक्षा का पुख्ता इंतजाम किया गया। आपको बता दें कि कुढ़नी विधानसभा के इस उपचुनाव को लेकर प्रशासनिक तैयारियां हैं वो जोर शोर से चल रही हैं। आज से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। फिलहाल नामांकन की जो प्रक्रिया है उसको ले उससे पहले अभी तक किसी पार्टी के द्वारा प्रत्याशी को ऐलान नहीं किया गया है। तो इसी को लेकर आज संभवतः कुछ ही प्रत्याशी नामांकन कर पाएंगे, क्योंकि जो मुख्य पार्टियां हैं उनके प्रत्याशियों का ऐलान अभी तक नहीं हुआ है। किस पार्टी से कौन लड़ेगा ये ऐलान अभी तक नहीं हुआ है। लेकिन कुढ़नी सीट काफ़ी हॉट सीट बनी हुई है, क्योंकि मुकेश सहनी जो वीआईपी के प्रमुख हैं उन्होंने भी दावेदारी कर दी है कि वो भी उनकी पार्टी इस विधानसभा के उपचुनाव में लड़ेगी और एआईएमआईएम भी चुनाव लड़ेगी, जिसको लेकर सियासत काफ़ी गर्म है। अब देखना दिलचस्प होगा कि महागठबंधन से कौन प्रत्याशी आते हैं, वही एनडीए यानी बीजेपी से कौन प्रत्याशी आते हैं, तो देखना दिलचस्प होगा। लेकिन आज से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, तो बने रहिए Live Cities के साथ। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, Facebook को लाइक करिए।